Hello guys, welcome to our channel Natures Diary by D Ahile. दोस्तों, आज की नेचर्स डायरी में हम सीखेंगे कि chilli यानी मिर्च को हम घर में सीड से कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे पास ये दो chilli थी जिसको मैंने धूप में सुखाया है और उसके जो बीज है वो पूरी तरह से ड्राई हो गए हैं। अब ये मिर्च के अंदर में जितने भी सीड्स है उसे हम निकाल लेते हैं। और दोस्तों, ये जो मिर्च मैंने सिलेक्ट करके रखी थी, ये मिर्च मैंने पेड़ पे ही जो मिर्च का प्लांट होता है उसके ऊपर ही उसको लाल होने तक रखा था, क्योंकि बहुत बार कुछ मिर्च हम जब निकाल लेते हैं तो वो हरी होती है और उसके बाद उसका कलर चेंज हो जाता है। बट मैंने स्पेशली ये जो दो मिर्च है उसको चिली के प्लांट पे ही रेड होने दिया था, उसका कलर चेंज होने तक वही रखा था। और जब वो पूरी अच्छी तरह से लाल हो गए थे तो उसको निकाल के फिर मैंने धूप में सुखाया था। तो अब उसके जो सीड्स निकलेंगे वो मैच्योर सीड्स होंगे और उसमें जब हम प्लांट बनाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स हमें मिलेंगे, उसमें सक्सेस रेट ज़्यादा होगा। अभी जो लास्ट की मिर्च बाकी है उसके अंदर के भी सीड मैं निकाल लेता हूँ। आप सीड की क्वालिटी चेक भी कर सकते हैं, जैसे उसे हम बाउल में पानी लेके पानी में डाल सकते हैं आप और फिर सीड की क्वालिटी चेक कर सकते हैं। वो कैसे चेक करना है आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं। ये देखिए, सब सीड निकाल के रेडी है हमारे पास। मैं एक पॉट ले लेता हूँ, छोटा सा पॉट है। उसके ऊपर हम पॉट में मैंने मिट्टी के ऊपर कोकोपीट रखा है और अब मैं सीड को स्प्रेड करने जा रहा हूँ। और सीड को स्प्रेड करने के बाद उसके ऊपर फिर से कोकोपीट मैं डालने वाला हूँ सीड को ढकने के लिए। अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तो आप मिट्टी यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है उसमें। देखिए, इसको सीड को मैंने अच्छे से स्प्रेड करके रखा है। अब उस सीड को हम ढक लेंगे। मैं कुछ कोकोपीट उसके ऊपर रख देता हूँ हल्के से। देखिए, सारे सीड को मैंने ढक लिया है, अच्छे से उसको सेटल कर लेंगे। कुछ सीड ऊपर आ गई तो उसको वापस ढक लेता हूँ। और इस तरह से हमारा पहला जो पॉट है वो रेडी है। और एक पॉट में हम सीड्स लगा सकते हैं।
देखिए बाकी के सब सीड्स मैं दूसरे पाॅट में स्प्रेड कर देता हूँ और फिर वो सीड को हम वापस ढक लेंगे कोकोपीट से। तो इस तरह से हमारे दोनों भी पॉट्स अब रेडी हैं। मैंने कुछ नेम टैग्स बना लिए हैं ताकि ध्यान में रहे कि इस पॉट में हमने क्या लगाया है, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट 2-3 हफ्ते निकल जाने वाले हैं जब तक सीड का अच्छे से जर्मिनेशन नहीं होता है। दोस्तों नेम टैग के लिए जो प्लास्टिक मैंने यूज़ किया है वो जो घर में हमारी खाली बोतलें पड़ी हुई होती है प्लास्टिक की, उसको कट करके बनाया है। घर में पड़ी हुई प्लास्टिक बोतलों का हम गार्डन टूल्स कैसे बना सकते हैं उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के यूट्यूब पे डाला है, आप देख सकते हैं उसे। ये हमारे पॉट्स अभी रेडी है, इसे हम पानी दे देते हैं। तो हल्का सा स्प्रिंकलर से हम इसको पानी देंगे ताकि कोकोपीट जो है वो अच्छे से वेट हो जाए और हमारे सीड्स जो है वो खुले ना हो जाए। ये कुछ सीड्स खुले हो गए हैं, उसके ऊपर का जो कोकोपीट है वो साइड में हो गया है पानी की वजह से, तो हम उसे वापस ढक लेंगे। ऊपर से फिर से कोकोपीट रख देंगे उसके ऊपर, इसे ढक देते हैं। जो सीड्स खुले हो गए हैं वो अगर धूप में वैसे ही पड़े रहते तो उससे प्लांट बनना, उसका जर्मिनेशन होना थोड़ा डिफ़िकल्ट है, तो बेटर है कि हम उसे ढक लेंगे।
दोस्तों 3 हफ्ते से ज़्यादा हो गए हैं। अब देखते हैं कि हमारे पॉट में प्लांट्स की कंडीशन क्या है। ये देखिए प्लांट्स उगना शुरू हो गया है, छोटे छोटे पौधे आप देख सकते हैं। सीड का जर्मिनेशन होना स्टार्ट हो गया है ऑलरेडी और बहुत ही हेल्दी प्लांट्स आप देख सकते हैं। कुछ प्लांट्स अभी भी जर्मिनेट हो रहा है सीड्स, आप देख सकते हैं।
No allowed to make that.
दोस्तों अब 6 वीक के बाद जो भी कंडीशन है हमारे प्लांट्स की वो एक बार देख लेते हैं। ये देखिए प्लांट्स अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और बहुत ही हेल्दी प्लांट्स है। पत्ते बिल्कुल हरे हैं, 3-3 4-4 पत्ते अब आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप चिली ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में दी गई information अगर आपको यूज़फुल लगती है तो आपके दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे फ्यूचर अपलोड्स आपके पास जल्द से जल्द पहुँचे। दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ वीडियो के लिंक्स प्रोवाइड की हुई है जिसमें दी गई information आपके लिए बहुत यूज़फुल हो सकती है, तो इन्हें ज़रूर देखिए। Thank you.